Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। देखिए, आज का जो हमारा टॉपिक है बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत दूसरा हमारा चैप्टर चल रहा है, जिसके अंतर्गत सब टॉपिक है हमारा वृद्धि एवं विकास। पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया जाएगा, आप वहां से पिछले वीडियो ज़रूर देखिएगा। एमसीक्यूज़ की फॉर्म में हम लोग पूरा कोर्स कंप्लीट करेंगे। मॉक टेस्ट नहीं देखे हैं जरूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलते रहे। वीडियो में अगर आपको कुछ भी अच्छा लगे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक वृद्धि और विकास। पहला प्रश्न हमारा, अभिवृद्धि से आशय प्राणी का आकार एवं संरचना में परिवर्तन। यह कथन है सोरेनसन का, हरलाक का, स्किनर का या गिलफोर्ड का। देखिए, प्राणी का आकार एवं संरचना में लाक जो है वो किससे लगा सकते हैं? अभिवृद्धि से लगा सकते हैं, ग्रोथ से लगा सकते हैं। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर दूसरा। तो दूसरा प्रश्न हमारा, अभिवृद्धि से आशय शरीर तथा शारीरिक अंगों में भार तथा आकार की दृष्टि से वृद्धि होना है जिसका मापन संभव है। यानी जो ग्रोथ होती है, अभिवृद्धि होती है, वृद्धि होती है, इसे मापा जा सकता है। परिभाषा बहुत ही ध्यान से पढ़िए। अभिवृद्धि से आशय शरीर तथा शारीरिक अंगों में भार तथा आकार की दृष्टि से वृद्धि होना है जिसका मापन संभव है। ये कथन है सोरेनसन महोदय का। सोरेनसन को मान लीजिए सूर्य और सन माने सूर्य का बेटा, ठीक है। सूर्य का बेटा जो होगा वो कैसा होगा? वो सूर्य के समान होगा। उसका शरीर जो है, भार आकार जो है, उसमें वृद्धि बहुत ज़्यादा होगी। इस तरीके से आप इसे रिलेट करके याद कर सकते हैं। अगला प्रश्न हमारा, वृद्धि के संबंध में असत्य कथन यानी गलत कथन जो है कौन सा है? वृद्धि संख्यात्मक होती है, वृद्धि संकुचित अर्थ वाली होती है, इसमें बाह्य एवं आंतरिक परिवर्तन शामिल होते हैं, वृद्धि को मापा जा सकता है। तो कौन सा ऑप्शन इसमें गलत है? देखिए, वृद्धि जो होती है ये होती है संख्यात्मक, ठीक है। वृद्धि संकुचित अर्थ वाली होती है, बिल्कुल सही है। इसमें बाह्य तथा आंतरिक परिवर्तन शामिल होते हैं, नहीं, इसमें केवल बाह्य जो है परिवर्तन शामिल होते हैं, आंतरिक परिवर्तन शामिल नहीं होते हैं। और वृद्धि को मापा जा सकता है, यानी आपका थर्ड वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। प्रश्न के अनुसार अभिवृद्धि जो है एक निश्चित अवधि तक होती है। अभिवृद्धि विकास का एक पक्ष है जो कि शारीरिक पक्ष है। अभिवृद्धि में केवल बाह्य पक्ष शामिल होते हैं। ग्रोथ यानी वृद्धि जो होती है संख्यात्मक होती है, वृद्धि को मापा जा सकता है, वृद्धि संकुचित अर्थों वाली हो सकती है। ये आप लोग पॉइंट एकदम रट लीजिए। अगला है विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, यह कभी तीव्र और कभी मंद होती है। कौन सा सिद्धांत है? निरंतरता का सिद्धांत, चक्राकार प्रगति का सिद्धांत, मस्त बोधमुखी सिद्धांत, एकीकरण का सिद्धांत। देखिए निरंतर चलने वाली प्रोसेस है विकास, इसी वजह से ये होगा निरंतरता का सिद्धांत। अगला है सिरह पदाभिमुख दिशा सिद्धांत के अनुसार विकास की दिशा होती है सामान्य से विशिष्ट, सिर से पैर की ओर, विशिष्ट से सामान्य की ओर, साधारण से आसान की ओर। बताएं तो सिर पदाभिमुख यानी सिर से पैर की ओर जो है क्या होती है, विकास की दिशा होती है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। और इसको अंग्रेजी में कहते हैं सिफेलोकार्डुअल। क्या कहते हैं? सिफेलोकार्डुअल। और इसमें विकास की दिशा सिर से पैर की ओर होती है। ठीक है, इसको आप लोग याद कर लीजिए। अगला प्रश्न है अपने आप को प्रेम करने की प्रवृत्ति क्या कहलाती है? बहुत ही सुंदर प्रश्न है और अच्छा प्रश्न एग्जाम में पूछा जा सकता है। आत्मकेंद्रित प्रवृत्ति, अहंकारी प्रवृत्ति, नार्सिज्म की प्रवृत्ति या हिप्नोटिज्म की प्रवृत्ति। अपने आप को प्रेम करने की प्रवृत्ति कहलाती है नार्सिज्म की प्रवृत्ति। अगला बहुत ही शानदार प्रश्न है, विकास का सिद्धांत नहीं है। विकास लंबवत ना होकर वर्तुलाकार होता है, विकास क्रमबद्ध होता है, विकास निरंतर होता है, विकास मशीनी प्रक्रिया है। तो भैया विकास जो है ये मशीनी प्रोसेस नहीं है, यही आपका सिद्धांत नहीं होगा, बाकी सारे हैं। अगला प्रश्न है, विकास शुरू होता है उत्तर बाल्यावस्था से, प्रसव पूर्व अवस्था से, शैशवावस्था से या पूर्व बाल्यावस्था से। देखिए विकास ऐसी प्रोसेस है जो प्रसव पूर्व अवस्था से शुरू होती है। ठीक है, इसी वजह से इसका बी वाला ऑप्शन सही होगा और निरंतर चलती रहती है जब तक आपकी मृत्यु नहीं हो जाती है। ठीक है, अगला है सिफेलो कॉडल प्रवृत्ति जो है क्या है? मैंने आपको बताया था सिफेलोकार्डुअल, english में जिसे कहते हैं सिफेलोकार्डुअल, सिर से पदाभिमुख। सिरह पदाभिमुख सिद्धांत क्या है? तो सिर से पैर की ओर क्या होना, सिर से पैर की ओर विकास का विकास होना, ये होता है सिफेलोकार्डुअल। और प्रॉक्सिमो डिस्टल में विकास की दिशा क्या होती है? बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न है, एग्जाम में पूछा जाएगा तो क्या करेंगे आप लोग? सिर से पैर की ओर मध्य यानी बीच शरीर से बाहर की अंगों की ओर, पैर से सिर की ओर या बाहर से मध्य अंगों की ओर। देखिए प्रॉक्सिमो डिस्टल में क्या होता है कि शरीर जो हमारा होता है इसमें जो विकास की दिशा होती है मेरुरज्जु से बाहरी अंगों की ओर जाती है। ठीक है, यानी मध्य भाग से, शरीर के मध्य भाग से अन्य भागों में जाती है। इसी वजह से इसका ऑप्शन होगा बी, यानी मध्य से बाहर की ओर। अगला बहुत ही शानदार प्रश्न है, विकास जीव और उसके वातावरण की अंतःक्रिया का प्रतिफल है। ठीक है, विकास जीव और उसके वातावरण की अंतःक्रिया का प्रतिफल है, तो ये क्या होगा? ये होगा स्किनर। देखिए जीव, ठीक है, जो जीव होता है उसकी जो स्किन होती है वो वातावरण पर डिपेंड करती है, वातावरण के अनुसार ही उसका विकास होता है। इस तरीके से आप इसे याद रख सकते हैं। स्किनर महोदय कहाँ के निवासी हैं, कोई बताएगा? अमेरिका के निवासी हैं। इन्होंने एक सिद्धांत दिया था, क्रिया प्रसूत सिद्धांत। ठीक है, इसको याद रखिएगा अपने सिद्धांत को सिद्ध करने के लिए इन्होंने कबूतर और चूहे पर प्रयोग किया था। गिलफोर्ड महोदय कहाँ के निवासी हैं, ये आप लोग कमेंट बत, करके बताएंगे। और बुद्धि का थ्री डी मॉडल इन्होंने कब दिया था, ये आपको बताना है। अगर आप पिछले वीडियो देखे होंगे जो कि उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती के लिए है, अगर आप देखे होंगे तो इसका जवाब आप लोग जरूर देंगे। नहीं देखे हैं तो पढ़िए भाई, बिना पढ़े कोई काम नहीं चलेगा। मानव विकास में विकास होता है किशोरावस्था के अंत तक, बाल्यावस्था के अंत तक, प्रौढ़ावस्था के अंत तक, निरंतर व जीवन पर्यंत। बहुत ही आसान प्रश्न है, डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा इसमें। विकास की विशेषता नहीं है, संख्यात्मक और गुणात्मक मापा नहीं जा सकता है, जीवन पर्यंत संज्ञानात्मक पक्ष शामिल नहीं होता है। देखिए विकास ऐसी प्रोसेस है जो संख्यात्मक और गुणात्मक होती है, मापी नहीं जा सकती है, जीवन पर्यंत चलती है, संज्ञानात्मक पक्ष शामिल होता है, इसमें जो है सभी पक्ष शामिल होते हैं। ठीक है, विकास में सभी पक्ष शामिल होते हैं, जैसे संज्ञानात्मक पक्ष, भावात्मक पक्ष, नैतिक पक्ष और संवेगात्मक पक्ष। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अभिवृद्धि जो है विकास का एक पक्ष है, ठीक है, और वह पक्ष है शारीरिक पक्ष। संज्ञानात्मक पक्ष जो है वो विकास में शामिल होता है। ठीक है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। विकास के बारे में थोड़ा और जान लेते हैं, यानी डेवलपमेंट क्या होता है। विकास जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। विकास में सभी पक्ष शामिल होते हैं, जैसे संज्ञानात्मक, भावात्मक, नैतिक पक्ष और संवेगात्मक पक्ष। परिपक्व परिपक्वता प्राप्त करना ही क्या होता है, डेवलपमेंट होता है। लंबाई, चौड़ाई एवं भार में वृद्धि होना ग्रोथ होता है, यानी वृद्धि होता है। जैसे लंबाई जब छोटे थे तो कम थी, चौड़ाई कम थी, भार कम था, लेकिन जैसे ही बड़े हुए उसमें वृद्धि हो गई, तो ये वृद्धि होती है। ठीक है, विकास में बाह्य एवं आंतरिक पक्ष भी शामिल होते हैं। डेवलपमेंट जो होता है यानी संख्यात्मक और गुणात्मक होता है। ठीक है, डेवलपमेंट में ग्रोथ भी शामिल होती है, ये व्यापक अर्थ वाली होती है। डेवलपमेंट को मापा नहीं जा सकता है। प्रश्न के अनुसार डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। देखिए ये जो बीस प्रश्न हैं, भले ही वीडियो आपको लगेगा अरे दस मिनट का ये वीडियो है, इसमें क्या होगा, ये दस मिनट का वीडियो जो है पूरा चैप्टर कवर करवा देगा आपका। कहीं से कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सिद्धांत है, अर्थ है, परिभाषा है, कुछ भी आपको कहीं से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से आप पढ़ सकते हैं। अगला है, विशेष अवधि के दौरान विकास प्रगति करता है लेकिन इस अवधि में समायोजन के लिए विराम करता है। कौन सा सिद्धांत होगा? निरंतरता का सिद्धांत, चक्राकार प्रगति का सिद्धांत, व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत या सामान्य से विशिष्ट। देखिए विशेष अवधि के दौरान अगर विकास जो है क्या करे, प्रगति करता है, लेकिन इस अवधि में समायोजन के लिए विराम भी करता है, तो ये होगा चक्राकार प्रगति का सिद्धांत। अगला है, अभिवृद्धि और विकास का सिद्धांत नहीं है। समान प्रतिमान का सिद्धांत, विशिष्ट सामान्य क्रियाओं का सिद्धांत, सतत विकास का सिद्धांत, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सिद्धांत। देखिए अभिवृद्धि और विकास का सिद्धांत नहीं है क्योंकि कौन सा नहीं है, बी वाला, सामान्य से विशिष्ट होगा, ना कि विशिष्ट से सामान्य की ओर। ठीक है, अगला प्रश्न है, विकास एक प्रक्रिया है, खंडित प्रक्रिया है, निरंतर चलने वाली है, पूर्ण है या अपूर्ण है। अभी मैंने आपको बताया था कि विकास जो है निरंतर चलता रहता है, जब तक आपकी मृत्यु नहीं हो जाती है या हमारी मृत्यु नहीं हो जाती है तब तक विकास होता रहेगा। अगला बहुत ही शानदार प्रश्न है, एक बालक पहले पूरे हाथ को, फिर उंगलियों को तथा फिर हाथ और उंगलियों को एक साथ चलाना सीख जाता है, होगा कौन सा सिद्धांत होगा? मतलब लिखा है एक बालक पहले पूरा हाथ, फिर उंगलियों को तथा फिर हाथ और उंगलियों को एक साथ चलाने लगता है, यानी कोऑर्डिनेशन करने लगता है। कौन सा सिद्धांत होगा? निरंतरता का, एकीकरण का, सामान्य विशिष्ट का या व्यक्तिगत भिन्नता का? एकीकरण का सिद्धांत। ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, नोट कर लीजिए आप लोग, भविष्य में आपको ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि अभी एग्ज़ाम नहीं है तो आप लोग फ्री हैं, लेकिन जैसे ही एग्ज़ाम होगा आप लोग जो है दौड़ेंगे इधर उधर नोट्स लेने के लिए, तो इस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं और आपको नोट्स दिए जाएंगे पीडीएफ फॉर्म में। ठीक है, व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ने के लिए ये मैंने आपको नंबर दिया है, उसके लिए आपको कुछ शुल्क देना पड़ेगा। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा, बालक या जानवर अपने प्रतिमान के हिसाब से वृद्धि करते हैं या सिद्धांत है परस्पर संबंध का सिद्धांत, सामान्य और विशिष्ट प्रक्रियाओं का सिद्धांत, समान प्रतिमान का सिद्धांत या एकीकरण का सिद्धांत। बालक या जानवर अपने प्रतिमान के हिसाब से बढ़ते हैं। भाई एक जो मनुष्य का बच्चा है यानी आदमी का बच्चा है वो उतना ही बढ़ेगा जितना उसको बढ़ना है। अब बताइए कि मनुष्य यानी आदमी का बच्चा हाथी के बराबर नहीं हो जाएगा, क्योंकि उसका उतना प्रतिमान नहीं है बढ़ने का। तो बालक या जानवर अपने प्रतिमान के हिसाब से बढ़ते हैं, अपने आकार और साइज के हिसाब से बढ़ते हैं। इसी वजह से इसका ऑप्शन होगा सी वाला, समान प्रतिमान का सिद्धांत। जैसे हाथी का बच्चा है, पैदा जो है होता है एक दो कुंटल का, ठीक है, एक दो कुंटल का वो पैदा ही होता है। अब बताएं, अब जो हमारा मानव का बच्चा होता है वो तीन किलो, चार किलो, पाँच किलो का होता है, ठीक है। तो अब जैसे हाथी का बच्चा है वो बड़ा हो जाएगा तो बहुत भारी हो जाएगा, दस कुंटल बीस कुंटल का। अब आदमी जो है वो तो भैया सत्तर किलो सत्तर किलो पचास किलो बहुत ज़्यादा होगा, डेढ़ सौ डेढ़ सौ के जी का हो जाएगा, ठीक है। तो इतना है, यानी जो भी बालक है या जानवर है अपने प्रतिमान के हिसाब से ही वृद्धि करते हैं, इसको याद रखिएगा। अगला है ग्रोथ और डेवलपमेंट एक दूसरे के पूरक हैं, ठीक है, यही प्रश्न है, मैंने आपको आंसर पहले बता दिया। प्रश्न क्या हमारा कि ग्रोथ तथा डेवलपमेंट एक दूसरे के बीच में क्या संबंध है, पूरक हैं, ठीक है। प्रारंभ में जो ग्रोथ होती है वो ज़्यादा होती है, जैसे जब बच्चा होता है माँ के गर्भ में होता है तो उसका जो है ग्रोथ बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन जो डेवलपमेंट होता है जैसे हमारा भावात्मक है, ज्ञानात्मक है, संवेगात्मक विकास है, ये कम होता है, ठीक है। प्रारंभ के जीवन में ग्रोथ ज़्यादा होती है लेकिन विकास कम होता है। लेकिन जब जैसे जैसे बच्चा बड़ा हो जाता है, ठीक है, अंतिम जीवन पे आ जाता है, तो उसके अंदर ग्रोथ जो है बिल्कुल ख़त्म हो जाती है और डेवलपमेंट यानी विकास जो है, विकास में बहुत सारे पक्ष होते हैं, नैतिक पक्ष, संवेगात्मक पक्ष, भावनात्मक पक्ष, संज्ञानात्मक पक्ष, तो इनका बहुत ज़्यादा विकास हो जाता है। तो ग्रोथ और डेवलपमेंट जो है एक दूसरे पर आश्रित हैं और एक दूसरे के पूरक हैं। बी वाला ऑप्शन आपका सही होगा। बीस प्रश्न है इस वीडियो में। सीमा हर पाठ को बहुत जल्दी सीख लेती है जबकि लीना उसे सीखने में ज़्यादा समय लेती है। यह विकास के किस सिद्धांत के अंतर्गत आएगा? निरंतरता का सिद्धांत, सामान्य से विशिष्ट का सिद्धांत, व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत या अंतः संबंध का सिद्धांत। देखिए क्लास में बहुत सारे बच्चे होते हैं और कोई जल्दी सीख लेता है, कोई बहुत टाइम लगाता है, कोई जो है थोड़ा समय लेता है, किसी को समझ में नहीं आता है। तो ये क्या होता है? ये होती है व्यक्तिगत विभिन्नता, इंडिविजुअल डिफरेंस, ठीक है। व्यक्तिगत विभिन्नता का चैप्टर अगर नहीं पढ़े हैं, ठीक है, तो उसको पढ़िएगा। ये व्यक्तिगत विभिन्नता जो है वृद्धि और विकास के अंतर्गत आती है, क्योंकि किसी का वृद्धि अलग होता है, किसी का विकास अलग होता है। इसी वजह से व्यक्तिगत विभिन्नता का जो सिद्धांत है ये वृद्धि और विकास के अंतर्गत भी आता है। तो सी वाला ऑप्शन आपका सही होगा, ठीक है। आशा करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.